तो आज इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा आप कैसे एनरमस रेखे फोन कॉल कर सकते हो मतलब कि अगर आप किसी बंदे को फोन करते हो तो उसके पास आपका नंबर नहीं जाएगा तो जी हाँ यह बिल्कुल अपने से ही सुना है यह पॉसिबल है तो कैसे पॉसिबल है ओही आज इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा आपसे एक छोटी सी बिंती है इस वीडियो को थोड़ा से भी स्किप मत कीजेगा क्योंकि एक बहुत अमेजिंग ट्रीक है एंड इसके बड़े में आपको कोई नहीं बताएगा ठीक है तो आपसे बिंती है इस वीडियो को पूरा देखिए तो चलिए बिना टाइम मोईस्ट किए इस वीडियो को शुरू करते हैं तो दोस्तो आप इस ट्रीक के मध्यम से फोन कॉल और टेक्स मेसेज दोनों ही कर सकते हो बिलकुल मुथ में तो जी हाँ एक पैसा भी आपको देने की कोई जरूत नहीं है अगर आपके अकाउंट में कोई भी पैसा नहीं है तो भी एक ट्रीक काम करेगा तो सबसे पहले आपको दो एप्लिकेशन डाउनलोड करना होगा सिंपली सबसे पहला एप्लिकेशन है टॉक यू एंड एक और एप्लिकेशन है जो मैंने इंस्टल किया है ओह है टेक्स प्लास तो आप टेक्स प्लास को इंस्टल ना करके और भी एप्लिकेशन डाउनलोड आपको सार्च करना है तो इसके बाद आपको यहाँ पे सार्च करना है फ्री यूएस से नामबर ठीक है जैसी ही आप सार्च करोगे आपके समने बहुत सारा एप्लिकेशन है आपे शो होगा तो इन में से कोई भी एप्लिकेशन आप डाउनलोड कर सकते हो जैसे कि मैं टेक्स प्लस को डाउनलोड कर चुका हूँ अर्रेडी तो इसके बाद जो करना है मैं आपको दिखा था हूँ तो दोस्तो सबसे पहले आपको टेक्स प्लस अप्लिकेशन को ओपिन करना है टेक्स प्लस अप्लिकेशन एक बहुत ही कमाल का एक अप्लिकेशन है तो टेक्स प्लस अप्लिकेशन में आपको किसी भी कंट्री का एक वार्चुल मोबाइल नंबर मिलेगा तो जी हाँ यहाँ से एक वार्चुल मोबाइल नंबर ले सकते हो किसी भी कंट्री का तो सबसे पहले आपको sign up क्लिक करना है sign up पे sots ब्लिख करके यहां से एक username set करना है username set करके यहां से password को एक set करना है तो password में आपको एक चीज याद रखना है कि यहां पे एक special character आपको डालना है जैसे कि hashtag, address, etc. कोई भी एक यहां पे enter करना है तब ही आप sign up कर सकते हो तो photo for sign up कर लिजे आप मैं already sign up कर चुका हूँ तो मैं simply login पे click करता हूँ यहाँ पे मैं अपना ID यहाँ पे enter करता हूँ और इसके बाद का procedure मैं दिखाता हूँ तो दोस्तो मैंने app में login कर लिया है और आप देख सकते हो मेरे पास एक virtual mobile number भी है तो आपके पास यहाँ पे कोई virtual mobile number नहीं होगा तो आपको क्या करना है आपको यहाँ पे एक option शो करेगा यह वाला option आपको verification करना होगा सबसे पहले तो आपको यह दूनों option आपको मिलेगा एक है add mobile number और दूसरा है add email address तो आप add email address पे click करना क्योंकि mobile number सिर्फ USA बालों को ही यहाँ पे entry की permission है तो add email address पे click करके यहाँ पे आपका email address दे देना है and email address देने के बाद आपको continue पे click करना है जैसी आप continue पे click करोगे आपके gmail address पर एक code आएगा उस code को आपको यहाँ पे paste करके verification कर लेना है यह आप कर्स पाओगे तो इसके बाद आपको एक mobile number मिल जाएगा यहाँ पे तो mobile number मिलने के बाद क्या करना है मैं आपको आप दिखाता हूँ तो आपको आप next step को open करना है तो दोस्तो इसके बाद आपको talk you application को यहाँ पे open कर लेना है तो talk you एक बहुत ही की शंदर application है जिसकी मध्यम से आप free में call कर सकते हो and free में SMS भी कर सकते हो तो हम gate started पे क्लिक करते हैं तो सबसे पहले आपको sign up button पे क्लिक करना होगा तो sign up button पे क्लिक करके एक कुछ permission मांगेगा आपको allow कर देना है इस सबको तो सबसे पहले आपको country यहाँ पे दिख रहा होगा तो इसको सबसे पहले change करना है तो आपको सबसे पहले जो है United States उसको slate कर लेना है and इसके बाद आपका mobile number यहाँ पे नहीं डालना है यह गलती आप मत कीजिए तो यहाँ पे ओही mobile number डालना है जो आपको text plus application में मिला है ठीक है तो यह दिखिए यह जो mobile number आपको मिला है इस mobile number को आपको यहाँ पे copy करना है ठीक है तो copy करके आपको यह जो यहाँ पे है interior mobile number यहाँ पे डाल देना है तो डाल देने के बाद आपको continue यहाँ से continue कर लेना है और इसका बाद यहाँ पे एक OTP आएगा जैसे कि आप देख सकते हो मेरा भी OTP यहाँ पे आया था तो ऐसे आपको यहाँ पे sign up कर लेना है तो OTP डालके continue पे click कर अपको sign up कर लेना है तो दोस्तों आप देखी सकते हो मैंने sign up कर लिया है and sign up करने के बाद कुछ ऐसा आपके पास interface होगा तो सबसे पहले चले जाना है आपको me वाले option पे तो यहाँ से आपको balance चेक करना है तो आप देखी सकते हो मेरे पास 15 credit पढ़ा हुआ है जो मुझे sign up करने के बाद मिला है ठीक है तो आपको कुछ ना कुछ credit यहाँ पे मिलेगा तो credit काम आता है call या SMS करने में ठीक है तो आप यहाँ से दो तरीके से यहाँ पे credit earn कर सकते हो एक तो है get free credit पे यहाँ पे click करके और दूसरा है आप यहाँ से daily check-in भी कर सकते हो तो जिसकी मैं यहाँ पे click करता हूँ और आप यहाँ पे देखोगे आप वीडियो देखके भी आप यहाँ पे कुछ credit earn कर सकते हो इसके अलाबा यहाँ पे daily check-in भी है तो देखते हैं तो check-in now यहाँ पे मैं click करता हूँ तो मुझे दो credit मिला है आज के लिए ठीक है तो यह हुआ sign up की बाद ठीक है तो आप यहाँ पे देखी सकते हो मेरे पास आप 17 credit हो चुका है यहाँ पे तो इसके बाद मैं आपको एक call करके दिखाता हूँ आप कैसे call कर सकते हो तो call करने के लिए यहाँ पे एक dedicated call का button दिया हुआ है तो यहाँ पे आईए यहाँ पे आने के बाद आपको सबसे पहले country select करना है यहाँ पे country दिखा रहा है इस पे click करना है राइंड यहां से आपको इंडिया рат कर लेना है क्योंकि हम इंडिया में कॉल लगा रहे हैं तो कोई भी नमबर आप डायल कर सकते हो आपके दोस्तों के नमबर या जिस बन्दे को आप कॉल करना चाहते हो उसका नमबर तो मैं simply मेरा ही एक number यहाँ पर dial करके call करके आपको दिखाता हूँ तो अब मैं इस call बटन पर click करता हूँ तो सबसे देखिए सबसे पहले जो option है cheap call इस पर आपको click करना है ठीक है तो सबसे देखिए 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 सबसे तो आपने देखा हम कैसे सिर्फ दो application के use करके किसी भी बंदे को call कर सकते है और उस बंदे को पता नहीं चलेगा कि call किस ने किया था तो ए वीडियो से आपने बहुत कुछ सीखा होगा उमीद करता हूँ मैं and अगर इस वीडियो पसंद आता है तो एक like जूर कीजे क्योंकि like यार बनता है तो अगर कोई दिक्कत आता है तो मुझे जरूर बोलिएगा मैं reply कर दूंगा तो एक genuine trick है इसके लिए इस वीडियो को एक like जरूर कीजे तो मिलते हैं आप से next वीडियो में